NTA UGC NET की परीक्षा जो कि 18 जून को होने जा रही है, ये परीक्षा दो पालियों में होगी। आपने अभी तक जो एडमिट कार्ड है उसको डाउनलोड कर लिया होगा और उस पर जो निर्देश दिए गए हैं तो उस निर्देश को आपने पढ़ लिया होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो अभी जाके उसको अच्छे से पढ़ लें, ये बहुत ही ज़रूरी है आप सभी लोगों के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पर एग्ज़ाम के लिए निकलने से पहले आपको अपना एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट ले लेना है और एक सेल्फ डिक्लेरेशन अंडरटेकिंग है, इसको आप फिलअप कर लीजिएगा। यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो लगा दीजिएगा, जो कि फॉर्म भरते समय जो फ़ोटो आपने अपलोड किया था बिल्कुल वही फ़ोटो यहाँ पर होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ candidate left hand thumb impression लगाना होगा। तो ये दोनों चीज़ें, यानी कि आप अपनी फ़ोटो और लेफ्ट हैंड का जो थंब इम्प्रेशन है to be affixed before reaching the centre, तो एग्ज़ाम सेंटर पहुँचने से पहले यानी कि घर पर ही आप यह काम कर लें। हाँ, जो तीसरा खाना है इसमें आपको सिग्नेचर करना है, जो कि आप परीक्षा भवन में करेंगे, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये काम करके जाइएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जब फॉर्म भर रहे थे तो उन्होंने आधार कार्ड का जिक्र नहीं किया था। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने आधार कार्ड का जिक्र नहीं किया था। तो अगर आपने भी आधार कार्ड नहीं लगाया है तो आपके लिए एक फॉर्म यहाँ पर और भरना पड़ेगा, declaration form non Aadhaar candidate, यानी कि अगर आपके पास अपना आधार नहीं है तो ये फॉर्म आपको भर के ले जाना पड़ेगा। तो इस फॉर्म में ज़्यादा कुछ नहीं है, ये फॉर्म है to the director national testing agency Okhla Delhi. Subject क्या है, declaration regarding UGC NET June 2024 examination. Dear ma'am sir, I hereby declare that I am, आपका नाम होगा, सन फादर का नाम होगा एंड मदर का नाम यहाँ पर लिखना पड़ेगा। Declare that all my candidature for the examination is genuine and all the details filled in online application form are valid as per my knowledge. The image uploaded, अगर आपका जो इमेज है वो थोड़ा सा ब्लर है, मैच नहीं हो रहा है, तो उसका कारण अगर आपको यहाँ पर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। अगर मैच हो रहा है तो इस पर कहीं पर भी टिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और नीचे आपको अपना एप्लीकेशन आईडी, रोल नंबर, आपका नाम, और अगर आपने आधार नहीं लगाया है तो क्या लगाया है, तो गवर्नमेंट आईडी प्रूफ टाइप और आईडी का नंबर आपको यहाँ पर लिखना है, परीक्षा तिथि और शिफ्ट नंबर आपको लिख के ले जाना है। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो जब फॉर्म भर रहे थे तो आधार कार्ड न डालकर पैन कार्ड वगैरह डाल दिए होंगे, डीएल वगैरह डाल दिए होंगे, तो उनके लिए ये फॉर्म भर के ले जाना है कि नहीं ले जाना है। तो देखो फ्रेंड्स, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो उसे तो पक्का लेके जाइएगा, साथ ही साथ जिस आईडी का आपने जिक्र किया था एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय तो वो भी लेके जाइएगा। दोनों की फ़ोटो कॉपी भी करवा लीजिएगा, दो तीन फ़ोटो लेके जाइएगा, ठीक है। समझ गए बात को कि अगर आपके पास आधार है तो आधार कार्ड ओरिजिनल प्लस एक फ़ोटोकॉपी, और जो आईडी कार्ड आपने लगाया था फॉर्म भरते समय वो आईडी प्लस उसकी एक फ़ोटोकॉपी, दो तीन अपनी फ़ोटो जो कि सेम है जो कि एप्लीकेशन फॉर्म में आपने लगाया हुआ है, बिल्कुल वही उसकी हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी बनवा लीजिएगा। तो इतनी चीज़ें तो पक्का आपको लेके जानी है वहाँ पे, ठीक है। और इसके बाद आ, और जिसके पास आधार कार्ड नहीं है तो उनके लिए तो ये जो डिक्लेरेशन फॉर्म है ये मस्ट है। अगर आपके पास आधार कार्ड है, आधार कार्ड लेके आप जाते हैं, फिर भी ये डिक्लेरेशन फॉर्म भर के लेके जाइएगा। वहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी तो इसे वो जमा करेंगे, नहीं पड़ेगी तो जमा नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपने फॉर्म भरते समय आधार कार्ड का जिक्र नहीं किया है तो आप ये फॉर्म भर के ले जाएंगे आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी के साथ, और अपनी पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी लेके जाइएगा। तो इतना काम तो पक्का कर लीजिएगा आप लोग। इसके अलावा आपका जो एडमिट कार्ड है उसमें जो निर्देश दिए गए हैं इस निर्देश को भी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ताकि कोई दिक्कत आपको ना होने पाए। और अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स ओपन है, या फिर आप आइए हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash पर, वहाँ पर भी हम आपसे बातचीत करेंगे। Thank you.